में चक्कर क्यों आते हैं? प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिलाओं को चक्कर आना या अचानक से बेहोशी जैसा मन करना या अचानक से बहुत ज़्यादा आलस आना, ये सारी दिक्कतें रहती है। प्रेगनेंसी के दौरान हो रहे शरीर में एनर्जी की कमी की वजह से ये सारी परेशानियां उत्पन्न होती है। लेकिन ऐसे कई सारे और कारण होते हैं जिस वजह से प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिला को चक्कर आने जैसी समस्याएं रहती है। इसके अलावा अगर आपको प्रेगनेंसी में चक्कर आते हैं तो किन घरेलू उपाय को अपनाकर आप प्रेगनेंसी में सर के चक्कर से बच सकते हैं, तो इसके लिए आप वीडियो में एंड तक बने रहें। वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब कीजिए Review Support YouTube channel को और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि चैनल पर प्रेगनेंसी और उससे जुड़ी नई वीडियो जैसे ही अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। आइए सबसे पहले समझते हैं प्रेगनेंसी में सिर चकराना क्या होता है। गर्भावस्था में सिर चकराने एक ऐसी सिचुएशन होती है जिस समय गर्भवती महिला की आंखों के आगे अंधेरा सा छा जाता है। आपको मैं बता दूं, ऐसी स्थिति में उनके आगे लगता है कि अंधेरा हो गया है। इसके अलावा उनके शरीर में काफ़ी ज़्यादा कमजोरी महसूस होती है और उनका जो सर होता है वो घूमने लगता है, जिस वजह से वो नीचे गिर भी सकती है। इन सारी समस्याओं को सर चकराना कहा जाता है। आइए जानते हैं प्रेगनेंसी में क्या सर चक्कर आना नॉर्मल समस्या होती है। जी हाँ, प्रेगनेंसी के दौरान आपके शरीर में हो रहे एनर्जी की कमी की वजह से गर्भवती महिला को सिर चक्कर आना एक नॉर्मल सी दिक्कत हो जाती है। इन सारी दिक्कतों से आप घबराएं बिल्कुल भी न। आइए जानते हैं प्रेगनेंसी के कौन से तिमाही में चक्कर आते हैं। तो गर्भावस्था के तीनों तिमाही में चक्कर आ सकते हैं। पहली तिमाही में चक्कर आने की जो समस्या होती है वो काफ़ी ज़्यादा सामान्य होती है, ये गंभीर रूप नहीं लेती है। दूसरी तिमाही में कई ऐसे और कारण होते हैं जिस वजह से आपको चक्कर आते हैं। इसके अलावा प्रेगनेंसी के सेकेंड ट्राइमेस्टर का जो चक्कर होता है वो काफ़ी जोखिम भरा हो सकता है, इसलिए आप पूरी प्रेगनेंसी बिल्कुल खास ख्याल जरूर रखें। आइए जानते हैं प्रेगनेंसी में चक्कर आना कब हानिकारक हो सकता है। गर्भावस्था के समय चक्कर आना हानिकारक सभी टाइम होता है। हमने पहले यह बताया है कि चक्कर आने पर गिरने का खतरा बना रहता है। अगर आप गिर जाती है तो गर्भवती महिला का गिरना कितना ज़्यादा नुकसानदेह होता है ये आप खुद समझ सकती है। इसलिए आइए जानते हैं प्रेगनेंसी में चक्कर आने के कारण। तो सबसे पहला कारण होता है शुगर की समस्या। अगर गर्भवती महिला के शरीर में शुगर की मात्रा कम हो जाती है तो इस वजह से चक्कर आ सकता है।
दूसरा कारण, लो ब्लड प्रेशर। प्रेगनेंसी के दौरान रक्तचाप के कारण आपको चक्कर आ सकते हैं। अगर गर्भवती महिला को लो ब्लड प्रेशर की समस्या है तो इस वजह से आपको चक्कर आ सकते हैं। तीसरी कारण, प्रेगनेंसी में चक्कर आना का एक महत्वपूर्ण कारण होता है आपके शरीर में आयरन की कमी यानी एनीमिया का खतरा होना। चौथी कारण, अगर प्रेगनेंसी के दौरान आपके शरीर में पानी की कमी या आपको डिहाइड्रेशन की समस्या है तो इस वजह से भी आपको चक्कर आ सकते हैं। आइए जानते हैं जब आपको प्रेगनेंसी में चक्कर आए तब आप कौन से घरेलू उपाय को अपनाकर उस चक्कर से छुटकारा पा सकती है। पहला टिप्स, गर्भवती महिला को अचानक अगर चक्कर महसूस होता है तब उसी स्थान पर आप कुछ देर के लिए बैठ जाएं। साथ ही सिर को झुकाकर और आंख को बंद करके बैठना चाहिए, जिस वजह से आप गिरने से बच सकती हैं। दूसरा उपाय, गर्भवती महिला को भीड़ भाड़ वाले जगहों पर प्रेगनेंसी में बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए। अगर आप भीड़ भाड़ वाले जगहों पर जाती है तो इस वजह से आपका शरीर अनकंफर्टेबल महसूस करता है, जिस वजह से आपको चक्कर आ सकते हैं। तीसरी टिप, गर्भवती महिला अगर कुछ काम कर रही है और काम करते समय उसको चक्कर आने जैसा मन कर रहा है तब आप तुरंत उस काम को करना बंद कर दें ताकि आपको चक्कर न आए। इसके अलावा आप वैसे कामों को करें जो आपको आसानी से हो जाए। आप हार्ड वर्क या हार्ड एक्सरसाइज प्रेगनेंसी में बिल्कुल भी न करें, इस वजह से भी आपको कई सारी दिक्कतें आ सकती हैं। तो यही सब थे वो कारण और उपाय जिसको अपनाकर आप प्रेगनेंसी में चक्कर से बच सकती है। वीडियो से जुड़ा कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकती हैं। वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर जरूर करें।